अगर आप भी उन लोगों में शुमार है जो कि धाकर जैसी या पर चूतिया पंती उर्फ हीरो पंती जैसी बकवास फिल्में देख देख कर ये सोचने और ये मानने पर विवश हो चुके हैं कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री कभी कोई धंकी पिक्चर नहीं ला सकती तो में एपीजे अबुलकलाम साब का नाम आता है या होमी जांगीर भाबा का नाम आता है या हमारे दिमाग में नाम आता है विक्रम सारा भाई का बस ये तीन नाम हमें याद आते हैं इनके लावा और भी लोग थे उनकी क्या स्टोरी है उनके क्या चीवमेंट है उन्होंने क क्या किया था इसके बारे में हमारे एजुकेशन सिस्टम में कभी कुछ लिखा नहीं गया ऐसे ही एक साइंटिस्ट है मिस्टर नम्भी नाराइनन जी जिन्होंने हमारे देश के लिए बहुत कुछ अचीव किया है लेकिन कैसे करप्ट सिस्टम ने उन्हें जेल में डाला जा उनके बेटे बहु मतलब ऐसे मोमेंट उन्हों ने जेले उनके परिवार ने जेले उस गुना की उने सजा मिली जो कि उन्होंने कभी किया ही नहीं था ये सारी चीज़े हम लोगे चुपाई गई हैं और कैसे ये सारी चीज़े हुई ये देखने के लिए आपको रॉकेटरी ज़रू देखनी चाहिए जब आप ये फिल्म देखेंगे और फिल्म देखकर निकलेंगे इसमें शारुखान भी हैं जो की बहुत अच्छी अक्टिंग करते हैं और जैसे हमारे देश में बहुत सारे करोड़ों को पता नहीं है वैसे ही यहाँ पर जब ये फिल्म स्टार्ट होती है शारुखान की एंट्री होती है और जो कास्ट और क्रू मेंबर है वो कोई जानते नहीं कि नमभी नाराइनन कौन है सब एकदम टाइम पास वाले मोड में रहते हैं लेकिन जैसे ही मिस्टर नाराइनन अपनी कहानी सुनाना शुरू करते हैं और जब कहानी खत्म होती है वहाँ खड़ा एक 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 इनसान इंक्लूडिंग शारुक खान सबकी आँखों में आसू आ जाते हैं जो अन्याय हुआ है मिस्टर नमभी नाराइनन के साथ ये सब लोगों को विवश कर देता है रोने के लिए माफी माँगने के लिए वह मिस्टर नमभी नाराइनन जो हमारे देश के अंदर लिक्विट फ्यूल टेक्नोलोजी लेकर आए जिसका इस्तिमाल करके PSLV, JSLV और आगे चलके हमने चंदरयान, मंगलयान ये नाम आप लोगों ने अभी रिसेंट्ली सुने होंगी 2019 में जो चंदरयान लाँच किया गया था एक ऐसा इनसान जो अगर जेल नहीं जाता उसके उपर फेक ऐलिगेशन नहीं लगते तो शायद ये चंदरयान, मंगलयान हम अरली 2000 तक ही स्पेस में छोड़ सकते थे बहुत आगे निकल सकते थे आज जब हम देखते हैं नासा को या एलन मस्क को यह आई दिन कोई रॉकेट छोड़ते रहता है शायद हम लोग इनसे एडवांस लेवल पर होते लेकिन हमारे देश का करप्ट सिस्टम कहिए सरकारें कहिए और हमारी जो इंटेलिजन्स कहिए या पुलिस वाले कहिए कैसे फरजी केस लगाया मिस्टर नम्भी नारायनन की पुरी जिंदगी बरबात करके रख दी जब आप वो सीन देखते हैं वो दुख वो तकलीब वो हालात आप देखते हैं तो आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि कितना करप्ट सिस्टम था लेकिन आम शूर ऐसे बहुत सारे मेरे जैसे करोडों लोग होंगे जिनने इस बारे में कुछ पता ही नहीं था क्योंकि हमारी सरकारों ने ये सारी चीज़े एकदम से छुपा के रख ली अब यहाँ पर मिस्टर नमभी नाराइन को जिन लोगों ने फसाया डेफिनेटली वो लोग किसी न किसी की मिली वकत से ही आये होंगे आप इसमें क्या पता हुई उस समय कि सरकारों के कुछ लोग मिले हो और सरकार शायद अमेरिका की किसी लोगों से मिली हो क्योंकि यह तो आप सब जानते हैं कि अमेरिका कभी नहीं चाहता था कि हम लोग स्पेस के शेतर में आगे बढ़ पाएं हम लोगों ने जब नुकलेर टेस्ट किये तब भी अमेरिका ने बहुत सारे रुकावटे डालने की कोशिश की तो कैसे आजादी के बात से ही एक जो वेब सीरीज अभी कुछ टाइम पहले है थी रॉकेट बॉइस वहाँ पर भी हमने देखा था कि कैसे C.I.A. के लोग जो हैं डॉक्टर होमी जहांगीर बाबा की चान के पीछे पड़े हैं क्योंकि अमेरिकावाले C.I.A. वहाले कभी नहीं चाहते थे कि इंडिया अपने द रीकले विपन बना पाए ऐसे ही अम्यकन्स कभी नहीं चाहते थे किunda की एत। कफेस के शेसर में कुछ कर पाए और अमेरिका की CIA की कुछ यहांप स्लीपर्ट सेल्स भारत के अंदर भी हैं असादी के वासे लेकर अब तक तो यह सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए और यह चीज़ें मिस्टर नम्भी नाराइन की सिंदिकी को कैसे बरबात करके चले गई यह सब आप तब ही जान पाएं नम्भी नाराइन जी की जो वाइब बनी हैं इनके जो कलीक्स बने हैं और भी जितने जो कैरेक्टर्स आते जाते हैं इंफेक्ट जो शारुक की आसपास जो मेकप वाले या डबिंग वाले या साउंड वाले या जो टेक्निकल यही नहीं वो पुलिस वाले या सी बी आई या कोट कचरी वाले या मारिया रशीद और फ्रांस के लोग या पिर अलग-अलग कंट्रीस को जो लोग दिखाए गए हैं नासा के जो लोग दिखाए गए सब लोग काफी बड़िया तरीके से अपने अपने रोल अपने अपने खिरदार के साथ जस्टिस करते हुए दिखाए देते हैं एक सिंपल सा एक पुलिस वाला अपने खुननस निकालने के लिए कैसे केस रच्स देता है फिर उसे जासूसी का नाम दे देता है कैसे मालदीब से कहानी एकदम पाकिस्तान को आपने कुछ सीक्रेट बता दिये पिर कैसे नम्भी नाराएंट जी को उठा लिया जाता है इस उसरों भी उनकी मदद करने से मना कर देता है कैसे तिल का ताड़ बनाकर सिस्टम किसी का करियर बरबात कर देता है ये इस फिल्म में बहुत खुबसूरती के साथ दिखाया गया है तो अगर आपने फिल्म देख लिए तो जरूर कमेंट करके बताएगे का आपकी भी फिलि कर देता हूँ आपने समय निकाला वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू सो मच